नमस्कार फ्रेंड, ITI INFO आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि UPPCL या यूपीआरयूएनएल की बात की जाए तो इसमें जो है काफ़ी बच्चों ने फॉर्म को फिलअप किया है। और फ्रेंड, ख़ास तौर पे UPPCL के लिए मैं बात करूंगा कि जो बच्चों ने फॉर्म को फिलअप तो किया है और काफ़ी अरसे के बाद और काफ़ी जो है दिनों के बाद, या आप कह सकते हैं काफ़ी दिन बीत जाने के बाद अभी तक कोई एग्ज़ाम का जो है जानकारी नहीं मिल पा रहा है कि UPPCL की एग्ज़ाम कब होगा। और फ्रेंड, अगर ऐसे ही चलता रहा तो फ्रेंड ये मान के चलिए बहुत जल्द ये मार्च तक जो है फिर यहाँ पे क्या कहते हैं पंचायती राज चुनाव जो है स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद जो है आप लोग का कार्य ये क्या कहते हैं एग्ज़ाम फिर से कुछ दिनों के लिए डिले हो जाएगा, रुक जाएगा। तो फ्रेंड, इसको देखते हुए जो है रिक्त पदों की भी बात की जाए, जैसे इकतालीस सौ दो पोस्ट की बात की जाए तो इसको भी जो है भरने के लिए अभी रिक्त पदों पर और एग्ज़ाम को लेकर धरना प्रदर्शन हुआ है। तो फ्रेंड, इसी के अकॉर्डिंग आज हम लोग बात करेंगे कि इसका एग्ज़ाम का जो है और रिक्त पदों में कितना कितना मतलब जो है अभी क्या प्रोसेस चल रहा है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो फ्रेंड, अगर आप लोग को जानकारी नहीं है तो ज़रूर आप लोग इसमें अंत तक बने रहिएगा ताकि सारी जानकारी आपको मिल सके। और फ्रेंड, आप लोग को ऐसे ही जानकारी के लिए जुड़ना हो तो आप लोग ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ें, इसलिए कि वहाँ पर भी आपको ऐसी ही जानकारी मिल जाएगी। तो फ्रेंड, इसमें देख सकते हैं रिक्त पदों पर भर्ती की मांग को लेकर सड़क पर उतरे युवा, ठीक है। तो बालसन चौराहे पर युवा मंच के बैनर तले जुटे सरकार को दी चेतावनी। तो यहाँ पे बालसन चौराहे की बात की जाए तो प्रयागराज इलाहाबाद की है, ये आप देख सकते हैं। इसमें जो है तो देखिए, प्रयागराज सरकारी विभागों में रिक्त पद पड़े पदों पर छः महीने के भीतर भर्ती कराने की मांग पर सोमवार को बालसन चौराहे पर एकत्र हुए युवाओं ने जोरदार प्रदर्शन किया। युवा मंच के बैनर तले एकत्र हुए युवाओं ने कहा कि अगर सरकार उनकी मांग पूरी नहीं करती है तो आंदोलन को और तेज किया जाएगा, जिसकी पूरी जिम्मेदारी सरकार, प्रदेश सरकार की होगी। युवाओं, युवाओं ने इस संबंध में सीएम के नाम का ज्ञापन भी एसडीएम सदर को सौंपा। बालसन चौराहे पर प्रदर्शन कर रहे युवाओं ने सभी रिक्त पद, रिक्त पदों पर भर्ती की मुख्यमंत्री की घोषणा पर अमल करो, रोजगार को मौलिक अधिकारों में शामिल करो, देश भर में रिक्त 24 लाख पदों को तत्काल भरो, शांतिपूर्ण आंदोलन पर दमन चक्र बंद करो जैसे नारे लगाएं। साथ ही तीनों नए कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग पर प्रदर्शनकारी किसानों का समर्थन भी किया। तो फ्रेंड, इसमें देख सकते हैं, अगर बात की जाए तो अभी UPPCL या यूपीआरयूएनएल की बात की जाए, दोनों में जो है 24 लाख पद जो है इसमें खाली हैं। तो सारी जानकारी आपको मिलेंगी। इसके बाद जो, जो इसके बाद भी काफ़ी हमारे पास जानकारी है, बस आप लोग ऐसे ही वीडियो को अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको मिल सके। तो किसानों का समर्थन भी किया। प्रदर्शन का नेतृत्व युवा मंच के संयोजक राजेश सचान, अध्यक्ष अनिल सिंह, महासचिव अमरेंद्र सिंह, कार्यकारिणी सदस्य राम बहादुर पटेल ने किया। तो ये देख सकते हैं राम बहादुर पटेल जी, ये सभी लोग जो है काफ़ी ज़्यादा आप लोग के जो है क्या कर रहे हैं कि आप लोग का मतलब इलेक्शन क्या एग्ज़ाम और बात की जाए फ्रेंड आप लोग का जो है इकतालीस सौ दो पोस्ट के लिए तो बहुत ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं फ्रेंड इन लोग का जो है कि आप लोग के लिए कोई खड़ा हो रहा है फिर। तो आगे देखिए फ्रेंड, आगे देखिए क्या बोला गया है। इन पदाधिकारियों ने योगी सरकार को आगाह किया है कि प्रदेश में बेरोजगारों की भा की प्रदेश में बेरोजगारों की भयावह स्थिति को स्वीकार कर रोजगार
रोजगार के सवाल को हल करें। प्रदर्शनकारी ने कहा कि योगी सरकार दावा चाहे जो करे, लेकिन आंकड़े बताते हैं कि प्रदेश में 2017 में सत्तारूढ़ होने के बाद से सत्तारूढ़ होने के बाद से लगातार बेरोजगारों की दर में इजाफा हुआ है। युवा मंच नेताओं ने कहा कि अंबानी, अडानी सहित कॉरपोरेट्स के हित में लागू जिन नीतियों के विरुद्ध किसानों ने ऐतिहासिक आंदोलन का आगाज किया है, उन्हीं नीतियों के खिलाफ युवाओं का भी संघर्ष है। उन्होंने बताया कि आंदोलन को तेज करने के लिए जल्द ही बैठक बुलाई जाएगी। अखिलेश यादव, ये सभी लोग इसमें देख सकते हैं, काफ़ी लोग इसमें ये धरने प्रदर्शन में थे। तो और फ्रेंड आगे आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो यही सब बोला गया है कि जैसे हमारे किसान के मतलब किसान लोग जो है आंदोलन कर रहे हैं, वैसे हमारे छात्र जो हैं वो भी ऐसे ही करेंगे। अगर आप जो है मतलब बहाली जो है जैसे इकतालीस सौ दो पोस्ट है या एग्जाम को लेकर, आगे भी आपको दिखाते हैं फ्रेंड, आगे भी हमारे पास दूसरा नोटिस है। बस ऐसे ही आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहें ताकि सारी जानकारी आपको मिल सके। अगर फ्रेंड आप लोग चाहते हैं इकतालीस सौ दो पोस्ट आ जाए और अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग का UPPCL के एग्जाम हो जाए या यूपीआरएनएल की एग्जाम हो जाए, तो ज़रूर आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहें और इस चैनल से जुड़ जाएं फ्रेंड। भले ही आप लोग देखते हैं फ्रेंड कि दो चार दस डिसलाइक आने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दो चार बच्चे ऐसे होते हैं जिनको जो इससे रिलेटेड अपडेट नहीं चाहिए, वो अदर से होते हैं तो वही गलत कमेंट करते हैं। लेकिन आप लोग समझिएगा कि अगर आपको इस भर्ती को बहाल कराना है या एग्जाम कराना है तो आप लोग ज़रूर इस चैनल को जुड़ें और इस आवाज़ को आगे ले जाएं। नहीं तो फ्रेंड आप लोग घर पे ही बैठकर तैयारी करें और लाइफ में नौकरी के लिए सपना जो देख रहे हैं वो छोड़ दीजिए, कुछ नहीं होने वाला है। तो बस ज़्यादा देर ना करते हुए हम लोग दूसरी नोटिस को देखते हैं फ्रेंड। ये दूसरी नोटिस आप देख सकते हैं, मैं ट्विटर के जरिए से आप लोग को जो है दिखा रहा हूँ। इसमें अवधेश कुमार वर्मा जी हैं, अभी मैंने जिनको दिखाया था। इसमें देखा ये बोला क्या गया है इनके तरफ से कि बिजली कंपनियों में रिक्त पड़े पदों को भरने के लिए सरकार अविलंब उठाए कदम और भर्ती करे चालू, जिससे उपभोक्ता सेवा में हो सुधार। तीन करोड़ उपभोक्ता के अनुपात में केवल चालीस हजार बिजली कर्मी समझ सकते हैं फ्रेंड, इसमें देखिए तीन करोड़ उपभोक्ता हैं। मतलब बात की जाए यूपी में जो उपभोक्ता हैं वो तीन करोड़ हैं, लेकिन सिर्फ उनके बीच में चालीस हजार ही बिजली कर्मी हैं। आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें जो है जोर दिया जा रहा है काम के लिए। जैसे पुलिस होते हैं कि मतलब काफ़ी ज़्यादा जो है जनता होती है, उनके बीच में जो है पुलिस वाले होते हैं बहुत कम ही मात्रा में। वैसे सेम जो है देख सकते हैं कि इतने कम जो है चालीस हज़ार बिजली कर्मिक हैं, जो बहुत कम पूरे मामले पर निर्णायक वार्ता शीघ्र जिससे हो समाधान, मतलब बहुत कम ही बिजली कर्मी हैं। आप समझ सकते हैं फ्रेंड। तो इसमें देखिए ट्विटर के जरिए से ये चौदह फरवरी को है, ये देख लीजिए। इसमें आप लोग को मैं डेट भी दिखा दे रहा हूँ, आठ बज के इक्कीस ए एम का ट्वीट है, देख सकते हैं, ठीक है। तो ये अवधेश कुमार वर्मा जी के तरफ से है, ये जानकारी उनके तरफ से मिली है। तो आप लोग देख सकते हैं। आप सभी से मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की या टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो आप लोग बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आप लोग ज़रूर जुड़ें, इसलिए कि ये चैनल आप सभी के लिए है जो UPPCL में जॉब करना चाहते हैं, यूपीआरवीएनएल में जॉब करना चाहते हैं या अदर गवर्नमेंट जॉब की जानकारी चाहते हैं या तैयारी करना चाहते हैं, तो सभी के लिए हमारा चैनल है और सभी के लिए आवाज़ उठा रहा है फ्रेंड। तो आप लोग ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और शेयर तो करना मत भूलिएगा फ्रेंड, ताकि आप लोग के बीच में कुछ इकाई बने और जो बच्चे हैं वो भी आप लोग से जुड़ें और रिलेट रहें। नहीं तो ऐसे ही भर्ती आएंगी और जाएंगी, कोई भी आप लोग की बात को उठाने वाला नहीं है। मीडिया तो कभी उठाती नहीं है, अगर कोई उठाता है वो है टीचर लोग, यूट्यूबर लोग, और अदर कोई नहीं उठाएंगे। तो ज़रूर आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड हम लोग यहीं तक ये बात को रखते हैं। उसके बाद जो है जो भी जानकारी मिलती है UPPCL, यूपीआरवीएनएल या अदर गवर्नमेंट की, तो ज़रूर मैं आप लोग को जो है वीडियो के माध्यम से बना बता दूंगा जो है। तो I hope कि जो जानकारी मैंने दी है वो आप लोग को पसंद आई होगी। So thanks for watching and bye bye.